Punjab में इन चुनावों में ड्रग एक बड़ा इशू बना, ड्रग रैकेट को लेकर भी बहुत सारे सवाल उठे। पिछले दिनों कुछ मंत्रियों के नाम भी ड्रग रैकेट में आए थे। आज Punjab के जेल मंत्री सरवन सिंह फिल्लौर ने ड्रग रैकेट के मामले के चलते ही अपने पद से रिजाइन कर दिया है। हमारे साथ हैं वो। फिल्लौर साहब, ड्रग मामले को लेकर आपने रिजाइन किया है, आ, क्या दबाव था सरकार का आपके ऊपर?
नहीं, देखो, हमारे ऊपर कोई किसी का दबाव नहीं था। ये काफ़ी अरसे से मीडिया में काफ़ी चर्चा थी हमारे परिवार के मेंबर की, हमारे बेटे की, तो इसलिए उस चर्चा को देखकर मैं नहीं चाहता, क्योंकि जो जिस पार्टी में हमने काम किया बड़ी उसकी ਉੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਕਦरें कीमतें हैं। मैंने 40-45 साल इस पार्टी ਦੇ ਵਿੱਚ बड़े साफ सुथरी राजनीति की है।
आपके बेटे दमनबीर का नाम आया था ड्रग रैकेट में, उसके बाद इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने उनको सम्मन भेजा था, तो ये लगता नहीं है कि चुनाव में भी इसका नुकसान हुआ, क्योंकि बहुत बड़ा इशू पूरे Punjab में ड्रग रैकेट बना?
नो, ये इस हमारे नाम का इशू नहीं बना, क्योंकि ड्रग का तो इशू ओवरऑल सारी दुनिया में भी है, Punjab में भी है, क्योंकि पार्टिकुलर कोई हमारे नाम पर कोई ये नहीं ऐसा चला। जो ईडी का नोटिस आया है वो पहले तो हमारा अखबारों में ही चर्चा थी भाई इनको नोटिस आया, हमें आया नहीं, अब आया, अब हमने उसका जवाब जो जो है दे देना है।
नहीं, ये मामला काफ़ी पुराना था, तो आज आपने रिज़ाइन क्यों किया तब से लेकर, क्योंकि उसके बाद इलेक्शन आ गए, इलेक्शन से पहले ये तीन चार महीने पहले की बात है, एबीपी न्यूज़ ने ही ये न्यूज़ ब्रेक की थी जब मजीठिया का नाम आया था, भोला ने नाम लिया था, उसके बाद और लोगों का नाम आया। हालांकि प्रूव अभी तक कुछ नहीं हुआ है, पर फिर भी उस टाइम आपको नहीं लगा कि नैतिक तौर पर उस टाइम ही रिजाइन कर देना चाहिए था?
उस वक्त ऐसा कि उस वक्त हमको नोटिस नहीं आया था, उसमें तो अखबारों में ही चर्चा थी, ते अब अखबारों में भी चर्चा है तो हमें नोटिस भी आ गया है, इसलिए हमने जब नोटिस मिला अब उसका जवाब दे देंगे, तो इसलिए हम इस करके अब किया जब नोटिस आया, पहले हमें नोटिस नहीं आया था कोई।
आपको लगता है कि नोटिस मिलने के बाद ये सब चीज़ें प्रूव हो चुकी हैं, इसीलिए आपने रिजाइन कर दिया?
नहीं, अभी तो प्रूव होना है, अभी कुछ नहीं प्रूव हुआ। अगर प्रूव हो जाएगा ना तो मैं तो ये भी कहूँगा अब तो हमने मिनिस्ट्री से इस्तीफा दिया है, अगर प्रूव हो जाए हमारे हमारा हमारे परिवार के किसी मेंबर का इस मामले में, तो हम मेंबरशिप से भी रिजाइन कर देंगे। हम तो ये भी कहते हैं और ये भी कहते हैं कि हमारी एसेट्स जितनी भी हमारी जायदाद, जब से हमने 1970 से आज आज तक 40-45 साल हमने इस पार्टी में काम किया है, अगर हमारी इलीगल ਜਿਹੜੀ एसेट कहीं भी मिल जाए, कोई भी दुनिया की एजेंसी हमें हमें इसकी इन्वेस्टिगेशन कर ले, तो हम उसकी भी सज़ा भुगतने के लिए तैयार हैं।
अगर ड्रग रैकेट में बहुत सारे कथित तौर पर विक्रम मजीठिया का नाम भी आया था और मंत्रियों का नाम भी आया था, कुछ एमएलएज भी इसमें जुड़े थे, शशिकांत बहुत सारे लोगों का नाम लेते, लेते रहे, आपको लगता है नैतिक तौर पर जैसे आपने रिजाइन किया है उन लोगों को भी रिजाइन करना चाहिए?
नहीं, ये तो उन, उनकी बात मैं नहीं, क्योंकि मैं तो अपने अपना देख कर, क्योंकि हमारी चर्चा कल भी हुई अखबार में, तो इसलिए जो ये चर्चा लगातार हमारे ही नाम पर होती रही, हमारे परिवार के नाम पर होती है, मैंने इसलिए मैंने तो अपना कह सकता हूँ, मैंने अपने सेल्फिश स्व इच्छा से हमने मॉरल ग्राउंड्स पर ये अपना रिजाइन किया।
Punjab के लोग कहते हैं कि ड्रग के चलते ही, ड्रग रैकेट के चलते, ड्रग का मामला चलते ही इस बार अकाली दल और बीजेपी चुनाव हार गई। अरुण जेटली जैसे बड़े लीडर, ड्रग का इशू सबसे ज़्यादा फोकस अमृतसर में हुआ और जगह पर भी हुआ। तो आपको लगता है कि ड्रग का इशू ने ही अकाली दल को इलेक्शन हरवाया है, क्योंकि लोगों का ये मानना है?
देखो, इशू तो इलेक्शन में एक नहीं बनता, कभी कई बन जाते हैं। इसलिए ये नहीं है भाई कला ड्रग है, ये ठीक है कि जो ड्रग है ये सबसे जो है, सबसे जो ज़्यादा माड़ी बात, सबसे जो है सूबे के लिए, देश के लिए, जवानी के लिए सबसे ज़्यादा घातक है और इसके खिलाफ हम लड़ते आए हैं शुरू से, हम लड़ते रहेंगे। और सरकार भी जो है हमारी इस इस जो ड्रग का मसला इसके खिलाफ लड़ती रही है, लड़ती रहेगी। तो हमने तो बहुत काम किया है। तो हम इंडिविजुअल तौर पे भी, हमने राजसी जीवन पर इंडिविजुअल तौर पे भी अगर कोई ऐसा व्यक्ति हमें मिला भी है तो कोई काम ले, हम उसको उसको निर्णय नहीं लिया कोई।
आपको लग, आपको लगता नहीं है कि आपने रिज़ाइन किया, जिन लोगों का पहले नाम आया, कथित तौर पर आपका नाम आया, कथित तौर पर ही मजीठिया का नाम आया, कथित तौर पर बहुत सारे लोगों को नाम आए, उनको रिज़ाइन क्यों नहीं करना चाहिए?
ये नहीं हम कह सकते, तो उनसे पूछना चाहिए, मैं नहीं कह सकता।
तो अगर आप प्रूफ सिद्ध हो जाते हैं, ये सारे साबित हो जाते हैं जो एलिगेशन लगे हैं आपके बेटे दमनवीर के ऊपर, तो अगला अगली अगला स्टेप आपका क्या होगा? राजनीति छोड़ देंगे?
बिल्कुल छोड़, मैंने तो पहले ही बोल दिया, अगर प्रूव हो जाए तो हम मेंबरशिप से भी रिजाइन कर देंगे, क्योंकि हमारा जो जीवन है, हमारा जो काम रहा है पार्टी में 40 साल से लोग जानते हैं। हमने, हम कोई ऐसे नहीं कोई बड़े अमीर घर से आए हैं, हमको ऐसे नहीं कि हमें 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 कोई विरासत में सियासत मिली, हमने तो एक मजदूर के बेटे से शुरू काम किया। आज
आपको लगता है कि आपके खिलाफ कोई पॉलिटिक्स तो नहीं होगी कहीं?
नहीं, ये मैं नहीं कह सकता, पर ये मैं बात जरूर कहीं कोई आ, आ, कोई जो होती है ना कॉन्स्पिरेसी, वो ना हो जाए, अदरवाइज हमें कोई दुनिया की
तो ये साजिश पार्टी के कुछ नेताओं ने तो नहीं कर दी, आपकी पार्टी के?
ये, ये नहीं मैं कह सकता कोई किसमें, मैं तो मैं ये खदशा करता हूँ कि कंस्पिरेसी ना कोई हो, अदरवाइज दुनिया की कोई एजेंसी हमारी एसेट्स, जब से मैं इस काम में राजनीति में उससे लेकर आज तक कोई एजेंसी प्रूव कर दे तो हम सब करड़ी से करड़ी सजा भुगतने के लिए तैयार।
तो ये हैं Punjab के जेल मंत्री सरवन सिंह फिल्लौर, जिन्होंने रिजाइन कर दिया अपने पद से। ड्रग रैकेट Punjab में बहुत बड़ा मुद्दा रहा है इस इलेक्शन में, खासतौर पर ड्रग रैकेट इलेक्शन मुद्दा बना और इसी इलेक्शन के ऊपर, इसी मुद्दे के ऊपर सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई, पक्ष में हुई, विरोध में हुई। और अकाली दल में उसके बाद ये चर्चा छिड़ी है कि ड्रग रैकेट के चलते ही Punjab में उनको वोटें कम पड़ी हैं। लोगों का भी ये मानना है इसी के चलते ये नौबत आ गई कि एक मंत्री, जेल मंत्री हैं जो Punjab के, उनको रिजाइन करना पड़ा। कैमरामैन रिंकू के साथ यादविंदर सिंह, एबीपी न्यूज़, चंडीगढ़।